हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम यूटिलिटी के सेक्टर में largecap और moderate risk वाले स्टॉक के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं और ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो वीडियो को पूरा देखें ताकि इस स्टॉक की कंप्लीट जानकारी आपको मिल सके। तो ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो शुरू करते हैं। नमस्ते दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल Wow Invest में आपका दिल से स्वागत है। यहाँ पे मार्केट मूड इंडेक्स भी देख सकते हैं, अभी ग्रिड के जोन में ही है दोस्तों, तो उसी हिसाब से आप अपना डिसीजन लें। हालांकि थोड़ा बहुत अपने सेल करके अपने पोर्टफोलियो में आप सुधार कर सकते हैं, तो इस चीज़ पर भी विचार करें। ये स्टॉक है दोस्तों Tata power कंपनी लिमिटेड और ये पावर के सेक्टर में काम करने वाली कंपनी है। करंट रेट देख सकते हैं तीन सौ चौबीस रुपये पे चल रहा है। पिछले पाँच दिनों में इसने चार से पाँच परसेंट की गिरावट दर्ज किया है। पिछले एक माह में उन्नीस से बीस परसेंट का रिटर्न जनरेट करके दिया है और वहीं पिछले छः माह में देख सकते हैं अड़तालीस परसेंट के करीब रिटर्न जनरेट किया है। वाई टी डी में देख सकते हैं साल की शुरुआत से अभी तक में तिरपन परसेंट का रिटर्न जनरेट करके दिया है कंपनी ने और पिछले एक साल में भी पचपन से छप्पन परसेंट के करीब रिटर्न जनरेट करके दिया है। और पिछले पाँच साल में देख सकते हैं लास्ट पास्ट फाइव ईयर्स में तीन सौ इक्कीस परसेंट का रिटर्न जनरेट करके दिया है कंपनी ने। और वहीं मैक्सिमम चार्ट में देख सकते हैं तीन हज़ार तिरासी परसेंट का रिटर्न जनरेट करके कंपनी ने प्रोवाइड किया है। और बीच में काफ़ी उतार चढ़ाव भी रहे हैं इस कंपनी में, तो इस हिसाब से हम अभी पाँच साल के चार्ट पे थोड़ा एनालिसिस करते हैं, फिर फर्दर डिटेल चेक करते हैं। यहाँ देख सकते हैं दोस्तों दो हज़ार अठारह से दो हज़ार बीस में तिरसठ परसेंट का गिरावट दर्ज किया है कंपनी ने यहाँ पे, और उस गिरावट के जोन में जो भी खरीदारी किया था उसको रिटर्न आप देखिए यहाँ से कंपनी कितना अच्छा मूवमेंट लाई है, ग्रो की है। आठ सौ पचहत्तर परसेंट यानी आठ, आठ से साढ़े आठ गुना आपके पैसे को किया है कंपनी ने दो हज़ार बीस से दो हज़ार बाईस के टाइम में। फर्दर इस हाई के बाद से कंपनी ने देखिए गिरावट भी दर्ज किया है कितना, तीस परसेंट और इकतीस परसेंट के करीब। तो हम इतना मान के चलते हैं दोस्तों कि कंपनी में तीस परसेंट के करीब गिरावट दर्ज की जा रही है नॉर्मल गिरावट में, जब प्रॉफिट बुकिंग अच्छी चल रही है तो। ये तो कोरोना का टाइम था तो इस टाइम ज़्यादा गिरावट दर्ज किया कंपनी ने, बट फिर भी यह हम तीस परसेंट का मान के चलते हैं। तो यहाँ पे आप तीन या चार एस आई पी कंसीडर कर सकते हैं। हर दस परसेंट की गिरावट पे आप अपना एस आई पी लगाने का सोच सकते हैं, जो कि कम कंपाउंड वे में हो। जैसे मान लीजिए आपका एक लाख इन्वेस्ट करना है तो पहले दस हज़ार, फिर बीस हज़ार, फिर चालीस हज़ार, फिर अस्सी हज़ार, इस तरह से करके आप इन्वेस्ट का विचार बना सकते हैं। कंपनी लॉन्ग रन वाली है, बहुत पुरानी कंपनी है और बहुत अच्छा मार्केट है इसका। बिजनेस भी आप अभी हम देखेंगे बिजनेस क्या है, सपोर्ट लेवल पे भी डिस्कस करेंगे, तो इस हिसाब से हम फिर फर्दर चेक करते हैं। यहाँ पे गिरावट के बाद से फिर फर्दर कंपनी ने पैंसठ परसेंट का मूव लिया है। तो बेहतर कंपनी है दोस्तों, और ये गिरावट के मौके भी बीच बीच में आपको मिलते रहते हैं। largecap की कंपनी है, moderate risk है, तो उस हिसाब से जब गिरावट आए तो आप अपना विचार बना सकते हैं। फर्दर डिटेल चेक करते हैं इसके। हम इस स्टॉक का रिस्क मीटर भी देख सकते हैं, अभी थर्टी परसेंट में दिखा रहा है, जो कि बैलेंस रिस्क में है, और ये धीरे धीरे जैसे जैसे जाता है वो हाई रिस्क में हो जाता है और ये बिल्कुल अच्छे जोन में आ जाता है खरीदारी के। तो यहाँ पे अभी बैलेंस रिस्क में है, इसको भी आप अपने स्टडी में शामिल करें। यहाँ पे मार्केट कैप देख सकते हैं दोस्तों, एक लाख तीन हज़ार एक आठ सौ एक करोड़ की कंपनी है, largecap की कंपनी है। करंट रेट तीन सौ पच्चीस रुपये पे चल रहा है, हाई इसने लगाया है तीन सौ सैंतालीस रुपये का, और लो लगाया है आठ एक सौ बयासी रुपये का। स्टॉक का भी दे सकते हैं तीस रुपये चार पैसे के करीब है। बुक वैल्यू है चौरानवे रुपये तीन पैसे और डिविडेंड यील्ड देख सकते हैं zero point six two percent. R O C देख सकते हैं ग्यारह दशमलव सात परसेंट के करीब है, आर ओ ई बारह दशमलव छः परसेंट है, फेस वैल्यू एक है तो फर्दर इसमें आपको स्प्लिट का मौका नहीं मिलेगा। हम यहाँ पचास दिन के डी एम ए और दो सौ दिन के डी एम ए को भी देख लेते हैं। तो पचास दिन के डी एम ए को तो ये सपोर्ट लेवल बना के चल रही है। जो दो सौ दिन का डी एम ए है उसको देखिए यहाँ पे एक बार क्रॉस की है और फर्दर ये देखिए दो सौ दिन का एम ए इसके नीचे ये पूरा ट्रेड कर रही है। तो जब भी 200 दिन एम ए तो वो तो लॉन्ग टर्म के लिए आप जितना बल्क बाइंग कर सकते हैं 200 डी एम ए के नीचे तो वो आपके लिए सबसे बेहतर होगा। बट ये है कि डीप लगाए दो सौ डी तो उसको भी आप अपने स्टडी में शामिल करके आप पुनर्विचार कर सकते हैं, खरीदारी के लिए कर सकते हैं। तो फर्दर उसको जब आप स्टडी करके रखे रहेंगे, आप नोट डाउन किए रहेंगे कि किस तरह से खरीदारी करनी है, क्या करना है इसमें, तो उसी हिसाब से फिर आप जैसे ही मौका मिलेगा आप इंटर करेंगे, है ना। कंपनी का प्रोज देख सकते हैं, company has delivered good profit growth 44% C A G R last five year से ग्रो कर रही है और company has maintain healthy dividend pay out thirty one point seven percent के करीब। यहाँ कॉन्स भी देख सकते हैं, stock is trading three point four four times its book value, अपने बुक वैल्यू से इतने गुने महंगा पे ट्रेड कर रहा है। कंपनी है लो रिटर्न इक्विटी 9.47% पिछले तीन साल से जनरेट कर रही है। Earning including and other income चार हज़ार दो सौ तिरानवे करोड़। फर्दर डिटेल चेक करते हैं। पीयर कंपनियां देख सकते हैं, एनटीपीसी जो सबसे टॉप पे है, दो लाख करोड़ के करीब मार्केट कैप है। फिर अदानी ग्रीन है, उसके बाद से करके ये छठवें नंबर पे है Tata power कंपनी, जो कि मार्केट वैल्यूएशन एक लाख करोड़ का भी है। यहाँ सेल्स देख सकते हैं, अभी 2021 में 32 करोड़ के करीब सेल्स जनरेट कर रही थी कंपनी और फर्दर उसको 42 करोड़, फिर 55 करोड़ और इसी सत्तावन करोड़। तो सेल्स तो बहुत बेहतर कर रही है। और यहाँ नेट प्रॉफिट भी हम देख लेते हैं। नेट प्रॉफिट देख सकते हैं यहाँ पे 1400 करोड़ के करीब जनरेट किया 2021 में, फिर 2100 करोड़, फिर 3800 करोड़ और फिर 4100 करोड़। तो अभी तो मार्च चौबीस चौबीस का डाटा आना बाकी है, बट ऑलरेडी कितना सारा जंप कर चुकी है कंपनी, तो उसी हिसाब से उसके स्टॉक के प्राइस में भी ग्रोथ आ रहा है। यहाँ बैलेंस शीट में रिजर्व देख सकते हैं, 2022 में 22 करोड़ के करीब रिजर्व था, जिसको इंक्रीज करके 28 करोड़ रिजर्व और फिर 29 करोड़ के करीब रिजर्व ले गई है कंपनी। वहीं बोरोइंग देख सकते हैं, इक्यावन करोड़ के करीब बोरोइंग था, इक्यावन हज़ार करोड़, और फिर फर्दर उसको बावन हज़ार करोड़ और फिर बावन हज़ार के करोड़ मेंटेन किए। तो बोरोइंग तो ज़्यादा है, रिजर्व कम है दोस्तों बोरोइंग के आगे, तो उस पर भी अपना स्टडी पे ध्यान रखें। शेयर होल्डर पैटर्न देख सकते हैं, प्रमोटर, एफ I, D I और पब्लिक गवर्नमेंट सारे शामिल हैं। तो 2017 में देख सकते हैं आप 33% के करीब प्रमोटर के पास था और कैसे इन्होंने इंक्रीज करना शुरू किया है। यहाँ देखिए सैंतीस परसेंट, यहाँ आप देखिए तैंतीस से 2020 में सैंतीस परसेंट किया और 2021 में छियालीस परसेंट और फर्दर छियालीस परसेंट दो हज़ार बाईस तक, और फर्दर यहाँ पे आप देख सकते हैं लास्ट में अभी छियालीस पॉइंट एट सिक्स परसेंट है। तो अपना स्टेक कंपनी बढ़ा रही है धीरे धीरे।
और वहीं एफआई का देख सकते हैं, एफआई में सत्ताईस परसेंट और डीआई में तेईस परसेंट था, जिन्होंने फर्दर आगे यहाँ पे दस परसेंट और पंद्रह परसेंट के करीब अपनी होल्डिंग मेंटेन की है। वहीं आप गवर्नमेंट का स्टेक भी देख सकते हैं, zero point one three percent था और पब्लिक का सोलह पॉइंट परसेंट के करीब था। इन्होंने भी अपना स्टेक बढ़ाया है। पब्लिक ने तो सत्ताईस परसेंट स्टेक कर दिया और गवर्नमेंट ने भी अपना zero point three one percent के करीब स्टेक बढ़ाई है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न तो बहुत बेहतर है, आप इस पर स्टडी करें और फर्दर इस पर विचार बनाएं। तो ऐसे और भी वैल्यूएबल कंटेंट देखने के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और वीडियो पसंद आने से एक लाइक कर मुझे मोटिवेट भी कर सकते हैं। सो फर्दर डिटेल चेक करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ अबाउट अस में देख सकते हैं Tata power company Ltd primary involve in the business of generation, transmission और distribution of electricity. It aims to produce electricity completely through renewable energy source और it also manufactures solar roof and plans to build one lakh EV charging station in 2025। 2025 तक एक लाख जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल चार्जर है उस पर प्रोग्राम बना रही है अपना। ऑलरेडी 400-500 के करीब कर चुकी है। और यहाँ पे the company is india largest vertical integrated power company. यहाँ पे की पॉइंट में देख सकते हैं पावर का जो पोर्टफोलियो है वो क्या है। यहाँ कंपनी है चौदह हज़ार तीन सौ इक्यासी मेगावाट एनर्जी कैपेसिटी और उसमें आठ हज़ार आठ सौ साठ मेगावाट थर्मल से है, एक हज़ार सात विंड पावर से है और आठ सौ अस्सी मेगावाट हाइड्रो से है और चार सौ तैंतालीस मेगावाट हीट रिकवरी से है। तो इस तरह से डाइवर्सिफाई किया है। सोलर से भी देख सकते हैं यहाँ पे तीन हज़ार के करीब है और तीन हज़ार सात सौ साठ रिन्यूएबल कैपेसिटी जो अंडर कंस्ट्रक्शन चल रहा है उस पर काम कर रही है कंपनी। है चार हज़ार नौ सौ पब्लिक ईवी चार्जिंग पॉइंट्स और जिसमें से चार सौ बयालीस ऑलरेडी सिटी में और टाउन्स में इन लगा चुकी है, कर चुकी है। यहाँ पे हम देखते हैं distribution of installed capacity, solar से 22% जनरेट कर रही है, विंड से 7% और वेस्ट हीट से 3%, हाइड्रो से 8% और थर्मल पावर से बासठ परसेंट। और यहाँ पे कैपेसिटी इसका ये प्लान है तो इसमें थर्मल से देख सकते हैं 77 है, मुंड्रा से 51 है और हाइड्रो से 45, विंड से 28 और सोलर से 23। तो ये सब डिटेल यहाँ पे अवेलेबल है। फर्दर आप देख सकते हैं प्रेजेंस अक्रॉस वैल्यू चैन, इसमें भी आप डिटेल देख सकते हैं। Omnipresent in the industry with the operation of field generation electricity from thermal and renewable source, transmission and distribution electricity and other services. इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पे जनरेशन सेगमेंट में क्या कर रही है कंपनी। पावर of hydro electric source, thermal source है ना, थर्मल सोर्स में कोल, गैस एंड ऑयल है और प्लांट से ओन करती है और इस तरह से इसके सेगमेंट अलग-अलग अरेंजमेंट करती है, रिलेटेड है एंसिलरी सर्विसेज से। रिन्यूएबल सेगमेंट में भी देख सकते हैं company had generated power from renewable energy source, जिसमें विंड है, सोलर है और रिलेटेड एंसिलरी सर्विस के लिए है।
यहाँ पे आप फर्दर ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन भी देख सकते हैं। कंपनी ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन भी करती है, जिसमें से company retail customer based expanded from three million to twelve million, तीन मिलियन से बारह मिलियन के करीब ये अपना एक्सपेंड करने वाली है after acquisition of stake Odisha distribution business को। यहाँ पे अदर्स में देख सकते हैं कंपनी प्रोजेक्ट क्या कर रही है मैनेजमेंट का, और इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट सर्विसेज और roof top solar project, electric vehicle charging station और property development, lease rent, oil tanks, है ना। और यहाँ पे Tata power का ई चार्ज जो है वो देख सकते हैं। It is the only charging point operates in India, operate in bus. Bus को जो चार्ज करने में लगेगा, बस चार्जिंग फ्लीट में जो रहेगा और होम एंड पब्लिक चार्जिंग के लिए भी ईवी का वो बना रही है। Company has market in leadership in public charging segment, कितना पचपन परसेंट शेयर इसमें है और पचासी percent share home charging installation में है। It is present in forty सौ बयालीस प्लस सिटीज़ में ये अपना लगा चुकी है, कर चुकी है। रेवेन्यू स्प्लिट भी देख सकते हैं, थर्मल, हाइड्रो और कोल से बत्तीस परसेंट जनरेट करती है, रिन्यूएबल से चौदह परसेंट, ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन से चौवन परसेंट के करीब। कंपनी का ग्लोबल भी है, आप यहाँ देख सकते हैं। और फर्दर यहाँ देखिए ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट अभी चल रहा है, वो क्या है, कंपनी है एक हज़ार मेगावाट कैपेक्स कर रही है चार हज़ार सात सौ करोड़ का, विल स्टार्ट इन मिड 2024 में स्टार्ट कर देगी उसको, एस्टिमेटेड कंप्लीट इन 2027 में कंप्लीट करेगी। और दूसरे पॉइंट में कह रहा है कि कंपनी है जो 1800 मेगावाट, इसमें क्या करेगी, 7850 करोड़ का ये प्रोजेक्ट है और ये भी 2024 के मिड में स्टार्ट होगा और कंप्लीट किया जाएगा 2028 में। इस तरह से बहुत कुछ डिटेल अवेलेबल है, हम इसके वेबसाइट पे भी visit करते हैं, वहाँ भी स्टडी करते हैं। इस तरह से दोस्तों हम Tata power की वेबसाइट पे visit कर रहे हैं और यहाँ पे आप भी visit करें। जितना आप स्टडी करेंगे, जितना आप सीखेंगे, अपने रिस्क को कम करते जाएंगे। तो यहाँ एनर्जी सोर्स में देखते हैं ओवरव्यू है और रिन्यूएबल एनर्जी में है conventional energy, transmission and distribution, power trading और नेक्स्ट जनरेशन। तो अलग अलग चीज़ों में अलग अलग है। यहाँ पे देखिए रिन्यूएबल एनर्जी में आप यहाँ देख सकते हैं विंड है एनर्जी, सोलर एनर्जी और फिर फर्दर यहाँ पे कन्वेंशनल एनर्जी में देखते हैं ओवरव्यू इसका क्या है, हाइड्रो पावर का क्या है, थर्मल पावर है, वेस्ट हीट और ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन है ना, पावर ट्रेडिंग क्या कर सकती है। यहाँ पे आप डिस्ट्रीब्यूशन और उसमें देख सकते हैं ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन में अलग अलग चीज़ों को दिया हुआ है, वैल्यू एडेड सर्विस भी है। और यहाँ पे आप नेक्स्ट जनरेशन में देख सकते हैं, नेक्स्ट जनरेशन पावर सॉल्यूशन में ओवरव्यू है, और रूफ टॉप सोलर है, ईवी चार्जिंग है, होम ऑटोमेशन है, एनर्जी एंड सॉल्यूशन है। तो इस तरह से बहुत कुछ डिटेल अवेलेबल है दोस्तों, वेबसाइट पे visit करिए और जितना ज़्यादा स्टडी करेंगे इस पे स्टडी पे टाइम लगाइए, साइट पे इतनी सारी डिटेल अवेलेबल है।
अब हम जैसे यहाँ पे ईवी ईवी चार्जिंग में चल के देखते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप वेबसाइट पे कितना कुछ डिटेल अवेलेबल दिया हुआ है, क्या इसके प्लान है फ्यूचर के और कैसे काम करेगी। आप देखिए इसके लिए ऐप वगैरह डिजाइन है, आप यहाँ पे देख सकते हैं I am looking for EV charging solution station. तो यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे आप, जैसे यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे, आप यहाँ पे जैसे सेलेक्ट किए तो तीन चार ऑप्शन आपके सामने आ गया। फ्लीट ऑर्गेनाइजेशन है, ऑफिस और वर्क प्लेस के लिए, मॉल होटल में कहाँ पे आप हैं और कहाँ पे आपको सर्च करके जाना है, ये गूगल मैप या जो भी मैप के थ्रू आप सर्च करके पहुँच पाएंगे वहाँ पे। और यहाँ पे देखिए ये अलग-अलग सिस्टम बता रही है, यहाँ पे आप ऐप के थ्रू क्लिक करके पहुँचेंगे और वहाँ पे आप अपना चार्जिंग के लिए लगाएंगे। तो अलग-अलग है, ऑनलाइन पेमेंट भी आप कर सकते हैं, नोटिफिकेशन आप चाहते हैं तो मिलता रहेगा आपको प्रॉपर नोटिफिकेशन कि कहाँ पे आपके आसपास में ईवी चार्जिंग है। इस तरह से बहुत कुछ डिटेल अवेलेबल है, आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं, इसका ऐप पे पेमेंट कर सकते हैं, यहाँ पे टोल फ्री नंबर भी कंटेक्ट के लिए है। तो बहुत कुछ डिटेल अवेलेबल है दोस्तों, बहुत कुछ डिटेल अवेलेबल है। आप जितना स्टडी करेंगे, जितना बेहतर सीखेंगे और समझ में आएगा कि वाकई में कंपनी के ग्रो होने का या फ्यूचर की कंपनी बन सकती है, कितना इसमें पावर है, तो इस हिसाब से आप इस पर विचार बना सकते हैं। वेबसाइट पे ही दोस्तों आवर पार्टनर एंड क्लाइंट्स भी हम देख सकते हैं इसमें। तो इसके साथ क्लाइंट्स कौन-कौन है और पार्टनर क्या-क्या है आप देख सकते हैं। ओ एस सी एच बारकी तोजिक करके है, मार्कोडोज करके energy market India private limited, ये सारा इनके यहाँ ट्रांसमिशन करती है। यहाँ पे द वर्ल्ड बैंक करके है, वो देख सकते हैं। यहाँ पे बिनाइन इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी करके है, ये जैको जेनिबार करके है, यहाँ पे ई डी सी एल करके है, ये है, है ना, इकियो इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है, उसको प्रोवाइड करती है। U M E M E Uganda करके है, उसको प्रोवाइड करती है। गोवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट है, उनको प्रोवाइड करती है। यहाँ पे देख सकते हैं नॉर्थ डी एम सी दिल्ली, उसको प्रोवाइड कर रही है। दक्षिणांचल विद्युत वितरण निगम करके लिमिटेड है, उसको प्रोवाइड करती है। यहाँ पे Uttar Pradesh corporation power corporation limited है, उनको प्रोवाइड करती है। इस तरह से बहुत कुछ अवेलेबल है दोस्तों। यहाँ पे दक्षिणी हरियाणा बिजली वितरण निगम उनको प्रोवाइड करती है। उड़ीसा पावर ट्रांसमिशन कॉरपोरेशन उनको प्रोवाइड करती है। इस तो यहाँ देखिए पीसीएफ करके है, power finance corporation limited, IFC करके है। उसके बाद आप देख सकते हैं इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड है, जितना इलेक्ट्रिसिटी इनके यहाँ ली जाती है आरईसी करके है। वेबसाइट पे visit करेंगे और अलग-अलग फील्ड में कौन-कौन कस्टमर है, क्लाइंट क्या-क्या है, इसका बिजनेस क्या है, कैसे प्रोवाइड करती है, कहाँ से कितना रेवेन्यू जनरेट करती है। इस तरह से जितना बेहतर आप स्टडी करेंगे और सीखेंगे उतना ही आपको उसमें इन्वेस्ट करने का या फिर इस तरह के बिजनेस के साथ जाने का विचार बनाने का सपोर्ट मिलेगा, हेल्प मिलेगा उसमें। तो फर्दर डिटेल हम चेक करते हैं। यहाँ पे यहाँ देख सकते हैं सोलर के फील्ड में आवर प्रोडक्ट रेंज, क्या क्या प्रोडक्ट रेंज है। यहाँ देखिए ग्रिड कनेक्टेड सोलर सिस्टम, बैटरी बेस्ड सोलर सिस्टम, यहाँ पे देख सकते हैं micro inverted dash grid connected system, solar tree system, है ना। यहाँ पे डिलीवरी पोजीशन हम देख लेते हैं दोस्तों। बीस दिसंबर को पच्चीस परसेंट डिलीवरी है, उन्नीस परसेंट के करीब इक्कीस दिसंबर को, बाईस दिसंबर को देख सकते हैं अट्ठाईस परसेंट के करीब डिलीवरी उठाई गई है, जबकि छब्बीस दिसंबर को इकतालीस परसेंट डिलीवरी उठाई गई है। तो अब इकतालीस परसेंट जो डिलीवरी उठाई गई थी तीन सौ पच्चीस के रेट पे उठाई गई है और बीस दिसंबर को तीन सौ बीस पे अब पच्चीस परसेंट डिलीवरी उठाई गई है, जबकि यहाँ पे इसकी अपेक्षा ज़्यादा सस्ता था, दो तीन सौ बीस था, है ना, तीन सौ पच्चीस की अपेक्षा। फिर भी डिलीवरी देखिए कितना डिफरेंस आ रहा है। सत्ताईस दिसंबर को अलग देख सकते हैं, छत्तीस परसेंट करीब डिलीवरी उठाई गई है तीन सौ चौबीस पे, जबकि यहाँ पच्चीस पे इकतालीस परसेंट डिलीवरी उठाई गई है। तो इस तरह से चीज़ों को स्टडी करने के बाद फर्दर विचार बनाना ज़्यादा बेहतर होता है दोस्तों। और फर्दर हम यहाँ न्यूज़ वगैरह डिटेल देख सकते हैं। अभी सत्ताईस दिसंबर को कंपनी Tata power है साइंस क्या चीज़ शेयर परचेज किया एग्रीमेंट किसके साथ, acquire hundred percent equity share stake किसके, बीकानेर और ये निर्माराना करके है ट्रांसमिशन लिमिटेड, इनके साथ इनका हंड्रेड परसेंट इक्विटी शेयर लिया। फिर सोलह दिसंबर को आप देख सकते हैं टाटा सोलर पावर जो लिमिटेड है वो साइन किया, कॉन्ट्रैक्ट किया एनटीपीसी के साथ, जिसमें आप देख सकते हैं चार सौ अट्ठारह करोड़ का इसके साथ अभी साइन हुआ, ऑर्डर बुक दिया है उसको। फिर यहाँ चौदह दिसंबर को भी देख सकते हैं इसने रिन्यूएबल एनर्जी में काम किया और वहाँ पे डिलीवरी एग्रीमेंट किया, साइन किया किसके, मोटर एंड जय हिंद इंडस्ट्री के साथ प्राइवेट लिमिटेड के। तो भी देख सकते हैं रिन्यूएबल एनर्जी जो लिमिटेड है वो पावर डिलीवरी के लिए एग्रीमेंट पे साइन किया और इस तरह से किसके साथ सोलर प्लांट भी कैप्टिव किया। तो इस तरह से अलग अलग है। देखिए ग्यारह दिसंबर को भी इसने Tata power ने ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के साथ जो है साइन किया है ना मेमोरेंडम पे। तो किसके लिए, fast electric vehicle charging point across India, across India में चार्जिंग स्टेशन बनाने के लिए। यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग प्लेज्ड भी है, इसको भी अपने स्टडी में आप शामिल करें, ध्यान रखें। 1.4 के परसेंट के करीब है, तो ये भी कोई बेहतर साइन नहीं है, बट इतनी बड़ी कंपनी है तो इतना बड़ा इशू नहीं है इसमें। यहाँ पे म्यूचुअल फंड डिटेल देख सकते हैं, निपोन इंडिया largecap है, निपोन इंडिया मल्टी कैप है, कोटक का है, एस बी I arbitrage है, आई सी आई सी प्रूडेंशियल करके है, निपोन इंडिया है। तो म्यूचुअल फंड वालों ने तो ज़्यादा भरोसा जताया है। यहाँ पे आप देखिए एक्सिस का है, है ना, बहुत कुछ डिटेल अवेलेबल है, यूटीआई का है, लंबी लिस्ट है, आप इसका जा कर के डिटेल चेक कर सकते हैं। H D F C equity saving है, डी एस पी है, ब्रिटिश फंड है, आदित्य बिरला सन लाइफ है। तो इस तरह से दोस्तों बहुत कुछ डिटेल अवेलेबल है। आप देखिए कितनी लंबी लिस्ट है। म्यूचुअल फंड वालों ने तो अच्छा भरोसा जताया है, आपने शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी देखा था। एक बार कॉर्पोरेट एक्शन भी देख लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे बोनस हिस्ट्री, कंपनी ने बोनस अभी तक प्रोवाइड नहीं किया है। और स्प्लिट में यहाँ देख सकते हैं कंपनी ने स्प्लिट किया अपने फेस वैल्यू को 26 सितंबर 2011 को ही फेस वैल्यू को 10 के बजाय 1 किया है, मतलब जिसके पास भी शेयर रहे होंगे उनके उनको 10 टाइम्स अपने शेयर के क्वांटिटी में इंक्रीज मिला होगा। यहाँ पे डिविडेंड का हिस्ट्री भी देख सकते हैं, डिविडेंड कंपनी ने प्रोवाइड किया है और यहाँ साल में एक बार प्रोवाइड कर रही है। 2020 में एक रुपया पचपन पैसा, 2021 में एक रुपया पचपन पैसा और फिर 2022 में एक रुपया पचहत्तर पैसे का और फर्दर 2023 में दो रुपये का डिविडेंड कंपनी प्रोवाइड कर रही है। एक बार सपोर्ट लेवल भी डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे सबसे पहले सपोर्ट लेवल 262 का जनरेट हो रहा है। इस पर कंपनी सस्टेन नहीं करती है, स्टॉक नहीं सस्टेन करता है तो 248 का फर्दर इसका गिरावट दर्ज करती है तो 232 का सपोर्ट लेवल बन रहा है। अभी कंपनी सस्टेन नहीं करती है तो अगला 218 का सपोर्ट लेवल जनरेट हो रहा है। सपोर्ट लेवल आप अपने स्टडी में शामिल करें, फर्दर विचार बनाएं। सो यह वीडियो मात्र लर्निंग पर्पज़ के लिए बनाई जा रही है, इसे किसी भी तरह से खरीदारी या तो रिकमेंडेशन ना समझें। खरीदारी से पूर्व अपनी स्टडी जरूर करें, साथ ही वित्तीय सलाहकार से भी सलाह लें। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में अपना महत्वपूर्ण सुझाव देना ना भूलें। सो वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। मिलते हैं कुछ और स्टॉक या इन्वेस्ट की जानकारी के साथ। सो थैंक यू दोस्तों।